नमस्कार मित्रो अगव आपड़े तुरणग्यार ना रशानुग्नान विशय ना भाग एक ना एकम एक नी अंदर कुल बे भाग अभ्यास मा लई गया छिये अत्या सुधी ना अभ्यास क्रम नी अंदर आपड़े आ एकम मा खास करी ने मापण विशय नी जे वाद छिला भाग नी अंदर छिला लेक्षे नी अंदर आपड़े जे वाद करी एनोच उप्योग करी आगल आपड़े किटलाख प्रश्णना जवाब जे स्वाध्येमा आपेला छिये त्यने पन आपड़े सरदाती उकेली शक्किये छिये साथे साथे आजे आपड़े जारे आज ये कमना मुख्य जे रशाण विज्ञान विशय ने लगता अगत्याना मुद्धा तरफ आपड़े जारे प्रयास बढ़वानो प्रयास करी रहाची ये त्यारे कितनीक बाबा तो अगवना द्रोण मा पन तमारे अभ्यास मा आविगे ली छिये तो एने आपड़े वधारे डिटेल मा अहिया कर आपड़े द्यान मले शू ये माटे सव प्रथम आपड़े पहला तो वाद कर दिये छिये किभी राशाणिक प्रक्रिया कोने के वाएं तो जारे एकज पदार्थ अथ्वा तो एक करता वधू पदार्थो नी संवरचना मा अथ्वा तेना संगटन मा फेरफार थाई छे अने नवा गूंड दर्म धरावतो पदार्थ बने छे नवी संवरचना धरावतो पदार्थ बने छे तेने आपड़े राशाणिक प्रक्रिया तरीके ओड़ खाविये छे बिजीरी तेने राशाणिक फेरफार पाण कही शकाए बहुतिक फेरफार अथो बहुतिक प्रक्रिया दर्म्यान पदार्थ नी संवरचनामा कोई फेरफार ततो नदी मात्र तेना सरुपमा फेरफार थाई छे इतले बहुतिक प्रक्रिया करता राशाणिक प्रक्रिया भिन्न छे तो अहीं आपड़े जोवानू छे के जारे राशायनिक प्रक्रिया बेपदार तो अच्चे थाए छे त्यारे आ प्रक्रिया कया चोक्कस नियमने अनुसरे छे बिजीरे दे कहिए तो राशायनिक सहुगी करनी क्रिया कया चोक्कस नियमने अनुसरे छे अत्वातो राशायनिक प्रक्रिया देर मैं कया नियमोनू पालन ततु जोवा मले छे यहने आपड़े यहां गण सो प्रथम विगत्वार अभ्यास करिये तो अहीं टेली टोप पर आ राशायनिक सहुगी करना नियमों दर्शावेला चे एमा प्रथम नियम चे दढ़ संचाईनो नियम आ नियम एंटोने लेवजियर नामना वेगदेनी के आपए अतो आ नियम एव क्यावा मागे छे के राशानिक प्रक्रिया जर्म्यान द्रव्यानू सर्जान के विनास सतो नथी एटले एक सामन्य उधान तमने अहिया गड़ आपू तो कोई एक राशानिक प्रक्रिया मा प्रक्रिया को नू आपणे दारों के 50 ग्राम दार लिदू छे तो प्रक्रिया ने अन्ते जे के पन निपजो प्राप्त थाई छे ए निपजो नू दाड़ पन 50 ग्राम ज थसे एटले के राशानिक प्रक्रिया दर्म्यान अहिया अगर मूड पदार्त मा रहेला द्रव्यानों जथो ओछो ततो नथी के नव जथो उमेरातो नथी एटले प्रक्रिया ने अन्ते चुदा गुण दर्म धरावतो जे द्रव्या मलू जन्या आपड़ निपजो नाम आप्यू ते अनू दाड़ एपन 50 क्राम ज होई छे एटले आज इबाबत छे इबाबत ने आपड़े द्रव्या संचैना नियम अत्वातो दर संचैना नियम तरीके ओड़खावी शक्ये छे सोप्रतम लेवजियर नाम ना वेग्णानी के दहनी प्रक्रियाओना कार्जी पुरोग ना अभ्यासुपर थी आबाबत तार्विया थी क्यार बाद आपड़े बीजो नियम जुईए छे निश्चित प्रमालनो नियम जे सोप्रतम जोसेफ प्राउष्ट नामना वेग्णानी के आपे आतो आ नियम मुझब जेते सहियो जनमा तत्वोनु प्रमाहा निश्चित होई छे एवो केवा मायु छे उदान तेरी के या अगल लेए तो पाणी एच्टू उमा कूल बे प्रकारना तत्वो आवेले चे हाईडोजन ने ओक्सिजन पर आईडोजन परमाहा नी संख्या बे नी सामे ओक्सिजन परमाहा नी संख्या एक छे इटले के पाणी ना अत्वात पाणी द्रव्यना जत्थामा हाईडोजन अने ओक्सिजन नू दढ़ थी गुणत्तर निश्चित इटले दढ़ हाईडोजन नू बे ग्राम लिये तो अक्सिजन नू दढ़ सोड ग्राम तेनी साथे संख्या थैलू होई छे इटले के आ बन्ने ततो ना दढ़ नू प्रमाण अत्वा तो तेनो पर्मावनी संख्या नू गुणत्तर निश्चित छे तेम केवाई आज नियम उपरती आपड़े एंपण कही शक्ये छे के कोईपण संख्यो जन गमेते पद्यती थी बनावामा आवे अथ्वा गमेते स्त्रोतमा थी मिडवामा आवे तो पर तेमा रहला गटक तत्वनू जे प्रमाण छे ए प्रमाण बदलातू नती इले के संयो जननी संवरचना निश्चीतज होई छे तेवू आ नियम उपरती कही शकाई त्यार बाद त्यजो नियम आपड़े जुईये छे गुणक प्रमाण नियम के जे जोन डालता नामना वेकदानी क्या आपड़े हों आनियम अनुसार जारे बे तत्वो एक बिजा सते संयो जाई एक्थी वदू संयो जन बनावे तो एक तत्वाना निश्चित दड़ साथे संयो जाता बिजा तत्वाना दड़नो प्रमाण पोणांक संख्याना गुणत्तरमा होई छे उदान तरीके आपने लिए अहीं आगर एच्टू ओ अने एच्टू ओ टू इलेके हाइड्रोजन अने ऑक्सिजन बच्चेनी प्रक्रिया थे अने बे अलग अलग संयो जन एच्टू ओ अने एच्टू ओ टू आइड्रोजन पेरोक्साइड बन्या तो बे अलग अलग तत्वा लिदा एमा थी कूल बे संयो जन बन्या तो वे आ संयो जन एच्टू ओ मा हाइड्रोजन नू दढ़ निश्चित बे ग्राम अने एच्टू ओ टू मा पन आइड्रोजन नू दढ़ निश्चित बे ग्राम साथे अनुक्रम है पहला संयो जन मा अक्सिजन नू दढ़ सोड ग्राम संयो जायो जारे बीजा संयो जन मा अक्सिजन नू दढ़ 32 ग्राम संयो जाये चे इतले के हाइड्रोजन निश्चित दढ़ साथे संयो जाता अक्सिजन ना दढ़ नू प्रामा सोड जैम 32 ग्राम संयो जन मा अक्सिजन नू दढ़ नू प्रामार सोड जैम 32 ग्राम सादो पूर्णांक गुणोत्तर छे तेम कही शकाय तो आज नियम चे एने आपड़े कुणक प्रामाना नियम तरीके उड़खाई शक्ये आज लेते सल्फर अने ओक्सिजन वच्चे नी प्रक्रिया थी बनता सल्फर डायक्साइड अने सल्फर ट्रायक्साइड ना उदान उपर थी पर आज बाबत आपड़े सरता थी समझी इशक्ये सल्फर डायक्साइड मां 32 ग्राम अने सल्फर डायक्साइड मां 32 ग्राम सल्फर निश्चित दाड़ साथे ओक्सिजन नू अनोक्रमें 32 अने 48 ग्राम दाड़ सहीं हो जाईचे तो अहिए अगर फर है आपड़े कहिए तो आ ओक्सिजन ना दाड़ जे सल्फर ना निश्चित दाड़ साथे सयों जाएचे ए दाड़ नो गुणत्तर सादो पोणा गुणत्तर छे तेम कही शकाई त्यार बात अगर आजुए गेली सेक नो वाय माय कद नो नियम आण ये मनुसार राशानिक प्रक्रिया मा वायो सयों जाए अथवा उत्पर न थाएचे त्यारे जो वायो समान तापबाने अने दबाने होए तो तेमना कद सादो गुणत्तर दरसाव शे अथव तो तेमना कद सादा गुणत्तर मा होईचे तेम कही शकाए उदान तरीके या गर एक प्रक्रिया ज्यानमा लेए तो हाइड्रोजन वायू साथे ओक्सिजन वायू नी प्रक्रिया थाएचे आ प्रक्रिया मा हाइड्रोजन 2H2 गेस प्लस ओक्सिजन O2 गेस पच्चे नी प्रक्रिया थेई अने H2O 2H2O गेस प्राप्त थे तो ही हाइड्रोजन वाई स्वरूप मा ओक्सिजन पन वाई स्वरूप मा अने H2O पन वाई स्वरूप मा चे 33 पदार थो ना ताप्माने दबान समान परिस्थिदी मा लेवा माव्या चे तो ही हाइड्रोजन नूँ जे कत ओक्सिजन ना जे कत साते सहीं जाए छे यह अपने दर्शावू होए तो एर्थे दर्शावू सक्किये के हाइड्रोजन नूँ कत बे ओक्सिजन ना एक कत साते सहीं जाए छे अने H2O नोपन बे कत प्राप्त थयू इतले के त्रोणे त्रोण वाई हो अथवा प्रक्रियामा भाग लेता वाई हो अने प्रक्रियाने अन्दरे उत्पनसदा वाई हो ना कत सादा पोणा गुणोत तर्मा छे अत्वा तो ते प्रमाण मा प्रक्रिया करे छे तेमा आपने कही शक्किये क्यार बाद एना पच्छीनों नियम आपने जोईए छे ए नियम छे एवोगेट्डोनों नियम आ नियम अनुसार एक सर्खात तापमाने ने दबाने जुज़दा वायोना समान कदमा आणोनी संख्या समान होई छे अहीं एवो क्या अनुवर छे के धारो के हाईडोजन वायो औने ओक्सिजन वायो औने नाइटोजन वायो आ त्रोण वायोने एक सर्खात तापमाने अने दबाने लेवामा आवया छे तो समान तापमाने ने दबाने जो त्रोणे वायोना कद समान लिदेला होई तो आ त्रोणे वायोना समान कद मा तेमना आणुवर नी संक्या लेके हाईडोजन आणुवर नी संक्या ओटो ना आणुवर नी संक्या अने एंटो ना आणुवर नी संक्या समान छे तेम केवाई छे इतले के एवोगेटरों ना नियम अनुसार जो आपड़े वायू ना समान कहत लेई अने तेमना दड़ नक्की करी अने तेनों गुणत्तर आपड़े जो सुधी काड़िये तो एक वायू नू दड़ बीजा वायू ना दड़ करता कितला गणू वजन मा भारे छे अत्वा वजन मा कितला गणू छे ते अपड़े सड़ता थी नक्की करी शक्किये चे एवोगेटरों नियम आगर अपड़े फरी अभ्यास्ति अंदर द्यानमा लैसू अने एवोगेटरों ने नियम चे ए नियम नीम नियम अपड़े हाइडोजन, ओक्सिजन, नाइटोजन जेवा वायो ध्वी परमाणु अनु सरूपे अस्चुत्त दरावे छे एवो पान सर्ता थी समझी सक्या छी है इदले के एवो गेटो ना नियम उपड़ थी, पहला हुमानुआमा होतु होतु कि बे समान परमाणु बेगाथी अनु बनाई शक्ये नई इदले के हाइडोजन ना बेव परमाणु बेगाथी हच्टु अनु सरूपे होय शक्ये ने पन एहो गेटों ना नियम ना फल सो रूपे आब आबा सरणता थी समझी सकाई चे अने कितलाक तत्वना ना नाकनो ध्वी परमानु अनू सो रूपे अथ्वत भौपरमानु अनू सो रूपे हो चे एम आपड़े सरणता थी कई शक्क्ये चे त्यार बाद दल्टन नमना वेगदानी के जे परमाने सिद्धान्त रजू करयो ए परमाने सिद्धान्त नी मुख्य जे अविदानाओ छे ने आपड़े ध्यानमा लिए तो ए मुझे द्रव्य अविबाज्य परमानो नो बनेलू छे एले के कोईपण द्रव्य नो नानामा नानो कान परमानू छे अने ते अविबाज्य चे एले के देनू विबाजन करी शकातू नथी बिजे अविदानामें क्या हो मायू जे के एकज तत्वाना बदा परमान वो समान दाड अने समान गोण दर्मो दरावे छे परन्तु ते बिजा तत्वाना दर अने गोण दर्मो थी जुदा होई छे साथे साथे त्रिजी अविदानामें क्या हो मावके जारे जुदा जुदा तत्वाना परमान वो कोई निश्चित प्रमान मा जोडाय छे त्यारे ते सहिय जन्नो नाना मानानो कान अनू बनावे छे इतले अमनाज की दो हीते मुझप निश्चित समुरत नाना नियम नियंदर अपने जोई गया के सहिय जन्नमा दरेक तत्वानू प्रमान निश्चित प्रमान निश्चित है छे हैले इहां कर दार्टनना परमान ये शिद्दान मा पन आज बाबात क्यों आवी छे अगर बात करें मुझब हाइडोजन और ओक्सिजन वच्चे प्रक्रिया थाए तो हाइडोजन ना बे पर्माण ओक्सिजन ना एक पर्माण साथे जोड़ाई अने पाणी सहिंजन नो आणू H2O बनाव से चोथी अपिदाना मुझब राशानिक प्रक्रिया दर्म्यान पर्माण ओनी फेर गोटावनी थाएड़े परन्तु पर्माण ओनो नाश के सर्जन थतो न थी इडले आपडे जारे पेलोज नियम द्रव्य संचनो नियम, दर संचनो नियम जोई गया तो ए नियम नी अंदर आपडे वाद करीती ते मुझब राशानिक प्रक्रिया दर्म्यान अहिं आगड आपडे ले तो 2H2 गेस प्रक्रिया मा आपने जोई शक्किये चे के डाबी तरफ आइडोजन परमावनी संख्या बेदू चार जमनी तरफ निपद मा पन बेदू चार चे आइडोजन के अक्सियन परमावनी नास के नवा परमाण वो सजन पामता नथी द्रव्य संख्या ना नियमनों पालन थाई जे तेम कई शका तमित्रो अहीं आपने रासानीक संख्यकर माटेना जे अलग-अलग नियमों द्यान मा लिदा ये तमाम नियमों एनों आपड़े आगर उप्योग करवाना चीए आगर ना टौपिक नियंदर आपड़े जारे राशानिक प्रक्रिक्यानू संतुलन करीशू त्यारे पान डाल्टन ना परमान सिद्धान नी आजे छिली अभिदारना चे अथ्वातों जे द्रव्य संचाय दर संचाय जो नियम छे एने ज आपड़े उप्योग मा लई सू तो आभी जे बाबतों छे ए बाबतों लेके राशानिक प्रक्रिक्यान माटिना जे नियम हो छे ए नियमों ने आपने बराबर आत्मसात करी अने एनो वखतों वखत प्रक्रियाव माँ कही रीते उप्योग ठाये छे एने आपने सतत जोता जिये तो आ नियमों आपने सर्थ आथी यादपन रही जाये छे अने येना पराधारेत कोई पर प्रकावनों प्रश्ण पुछा है तो आपने येनों सर ताथी जवाब आपी शक्किये छे हवे मित्रों बीजी अगत्यनी वावात अहिया गार जोवानी आवे छे अने ये छे राशानिक प्रक्रियाओ दर्म्यान तत्व योगमित्य गणत्री पन आ गणत्री कहिरते थाये छे एने समझता पहला अपने सव प्रतम तत्व ना ना मनाना काण डाल्टना सुद्धान मुझा द्रव्यनों ना ना मनानों अविबज्य काण पर्मानु ना दाड अने पर्मानु पर्थी अनुओ ना दाड यलेके आनविया दाड मोल संकल्पना विश्या अपने पहला अभ् करो जरूरी बने शें तोज आपड़े आ रासानिक प्रक्रिया धर्म्यान तती घणतरी लेके तत्व युगमितिया घणतरी सरता थी समझी शक्यें आपेला द्रवे नियंद जेते तत्वाना कड़को केटला प्रमालमा चे वगेरे बावाज पन आपड़े सरता थी जानी शक केचे तो मित्रो अहीं आपड़े सोप्रतम तत्वाना परमाणिया दड़ विशे अभ्यास करिये छे त्यारे पहलो पॉइंट आपड़े यां गड़ जोवामा गिये अनि एछे परमाणिया दड़ वास्तव मां कई रिते नक्ये करो तो पहलां पहली बाबात आपड़े जोईए तो परमाणू अत्यांत सुक्ष्म चे जयने आपड़े नरी आके जोई शक्ता नती एटले कोईपण तत्वाना परमाणे जेते द्रव्य मां थी अलग करी अने तेनू आपड़े वेट सरता थी करी शक्ता नती यहले के परमाणू दर सिधे सिधू माप्पू और शक्ये चे पण हालना समय मा अत्यारे दर स्पेक्टो में ती ध्वारा आपड़े कोईपण तत्वाना परमाणू दर सरता थी जानी शक्ये चे वे ओग्णिस्वी सदी नी आपड़े वाद करेशे त्यारे ओग्णिस्वी सदी मा तत्वाना परमाणू दर सापेक्स सोध्वा मा आवेवे सापेक्स दर सोत्ती वकते एक तत्वाना परमाणू दर निश्चीत ले लेवा मा आवे अने तेने सापेक्स बिजा तत्वाना परमाणू दर वजन मा कितला गणू भारे छे ते नक्की करवा मा आवे छे तो आरी ते मड़तू दर एने आपडे सापेक्स परमाणू दर तरीके पां ओडखावी शक्किये छे तुमीतरों सोप्रतम हाइडोजन थियार बात ओक्सिजन थियार बात क्लोरिन वगेरे तत्वो ना परमाणू दर ने एकम तरीके ले निश्चीत मुल्या ना ले अने तेने सापेक्स अन्या तत्वो ना परमाणू दर नक्की करवा मा आवे पन केटिक वखत आरिते मरता अन्या परमाणों ना परमाणिय दर निश्चीत मुल्यना मरता नथी माटे अंतरस्टियले वले कार्बन ना कूल्त्रोन समस्तानिकों छे C12, C13 अने C14 पैकी C12 स्थाही छे कार्बन ना समस्तानिक C12 ना परमाणिय दर ने द्रवमान स्पेक्टोमिटर नि मदधी मापी अने बार AMU छे त्यो स्विकारवामा आयों क्लोरीन, हाइडोजन, नाइडोजन वगेरे तत्वना परमाणिय दर न खणत्री मा लिये चे उप्योग मा लिये चे ते सापेक्स परमाणिय दर चे अने ते कार्बन ना समसानिक C12 ना परमाणिय दर बार AMU ने सापेक्स नकी करवामा आवेला चे अहीं, परमाणिय दर माटेनों एकम सोप्रथम AMU दर सावामायों, जने परमाणिय दर एकम गुजराती मा केवाई चे हवे प्रश्ण यह आवे के एक AMU बराबर किटला इतले के परमाणिय दर ने एटोमिक मास यूनिट मा थी ग्राम साथे सबंदित करवो हो इले के एक एटोमिक मास यूनिट बराबर किटला ग्राम था है हैंके वेवर मा अपड़े कोईपण द्रवे ना जत्ता ने ग्राम अत्वा किलोग्राम मा दर्सावता हो यह चे तो वन एटोमिक मास यूनिट इतले किटला ग्राम तो आब आबत ने आ रिचे दर्सावाम आयो चे के कार्बन ना समस्थानिक सी ट्वेल ना एकल परमाणू ना दर्सावता नो बार्मो भाग जे ने आपड़े कैसू वन एटोमिक मास यूनिट इतले कार्बन ना समस्थानिक ना जे एकल परमाणू आपने दर्सावता जाए छे एनो बार्मो भाग यह वन एटोमिक मास यूनिट तेरी कि आपने लही शक्ये इले कि कार्बन ना परमाणिया दर्सावता नो एक बाराउंस मो भाग यह वन एटोमिक मास यूनिट तो आप वन एटोमिक मास यूनिट बराबर आपने अमर से वन पॉइंट डबल शीक्स जीरो फाइव सिक्स इन्टू तेन रिस तू माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम यह वन एटोमिक मास यूनिट ने ग्राम साथे सू सबन चे यह आपड़े यह आगड ध्यानमा लई सून। हवे आधुनिक रिते लेके हालना समयमा एटोमिक मास यूनिट ने जिग्याए यू यू यूनिफाइड मास पाण दर्शावामा आवे छे। तो अहिए अगर हाइडोजन नू परमाणविया दर जो आपड़े एटोमिक मास यूनिट एकम्मा नक्की करवू होए तो द्रवमान स्प्रेक्टोमेटर नी मदती हाइडोजन ना एक परमावन नू दर जे आपड़े नक्की करिये छे। यह मड़े छे 1.6736 इन्टू 10 देस्टू माइनस 24 ग्राम अवे अमना आज की दिये मुझे अब 1.66056 इन्टू 10 देस्टू माइनस 24 ग्राम यहले 1 एकमिक मास यूनिट तो आटला ग्राम बराबर किटला एकमिक मास यूनिट तो आज हे संख्या छे यहने 1.666056 इन्टू 10 देस्टू माइनस 24 वड़े भागी नाखिये तो आपने जे मुल्य अहिए अगर प्राप्त तो से यह तो से 1.0078 AMU इटले के आज मुल्य अतू ग्राम मा अने आ मुल्य अपने लेदू ग्राम पर AMU तो AMU पर गया माटे आ मुल्य अपने हाइडोजन नू एटोमिक मास यूनिट मा प्राप्त दरू सर्था माटे आपने 1.0 AMU अत्वा यूनिफाइड मास आ रिते आईडोजन नू परमाणिय दरू ग्राप्त त्री माटे लईये शें तो आ रिते हालना समय मा अलग-अलग तत्तो आजे परमाणिय दरू छे ए परमाणिय दरू आ रिते नक्की करवामा आवेला शें है मित्रो बिजीक वस्तो आगर ध्यान मा लिए मानिलो के कोई एक तत्त्तव ना अलग-अलग समसानिको आवे दरू के क्लोरीन ना बैस समसानिको छे तो कुद्रत माथी आ बन्ने समसानी को केटला प्रमाण मा प्राप्त थाई छे ए प्रमाण नू मुल्य आपड़े जानता है तो एना परती आपड़े क्लोरीन नू सरेरास परमाणिया दार सोधी शक्किये छे तो कुद्रत माथी मरता क्लोरीन 35 नू प्रमाण 3 जे म 37 नू प्रमाण 1 छे तेना परती क्लोरीन नू सरेरास परमाणिया दार जो आपड़े नकी करवू होए तो क्लोरीन ना पात्रिस परमाणिया दार दरावती संक्या त्रोन लेए वत्ता 37 परमाणिया दरावती संक्या एक लेए बाग्या कूल संक्या ट्री प्लस वन एलेके फॉर वडे आपड़े बागी नकी तो आपणे क्लोरीन हो सरेरास परमाणिया दार पात्रिस पोइंट पाच एम्यू अत्वा युनिफाईड मास आपणे मढ़े तो आ रिते आपड़े एकतत्त्व माटे जो अलग-अलग परसंटेज वाईस तेना समसानिको प्राप्त थता होए तो ते तत्वनों सरेरास परमाणी अदार आपड़े नक्की करी शक्ये छे मित्रो आ बाबत ने द्यानमा लिदा पची हवे आवे छे तेना पचीनों मुद्धो आन भी अदार अगव आपड़े जोई गया ची है के परमाण वो बेगा थे अने अनु बनावे छे पची बे समान परमाण वो बेगा थे सम केंदरी अनु बनावे के बे अलग-अलग प्रकार्ना परमाण वो बेगा थे अने फिशम केंदरी अनु बनावे पण कोईपण अनु नी रचनामा एक करता वदू समान के असमान परमाण वो आवेला हो चे यह आपड़े सव जानिये छे आ मुजब हवे जो मारे हाइडोजन अनु दर सोधू होए यह लेके हाइडोजन अनु आन्विया दर सोधू होए यह द्रीते हफोजन अनु आन्य दर सोधू होए तो मारे हफोजन अनिय दर सोधू माटे सब्रथं तयमा समावेला परमाण वो आशी से जोवडे तो हईडोजन ना परमाण मों चे एनी संग्या केरली छे तो बे अने कौंस माहूं हाइडोजन नू परमाणियदार वडे गुणी नाकू तो हाइडोजन नू परमाणियदार वन एम्यू छे राबर तो आपने ह्टु अनो नू आन्वियदार टू एम्यू अत्वा युनिफाई मास प्राप्त दसे एज रिते ह्टू नू आन्वियदार सुधू होयोए तो बे कंसमां हाइडोजन नू परमाणियदार वड़्था एक कंसमां ऑक्सियन नू परमाणियदार बराबर 2 by 1 into 1 by 16 बराबर 18 यू अत्वा अम्यू प्राप्त दसे तो रिते आपडे पर्मानिय दाण उपर्थी आन्विय दाण नकी करी शक्येशे एज रिते किटलाक पदार्थिनी अंदर खास करीने आपडे वाद करीएशे तो आयनिय पदार्थमा गटक कण तरीके अनू होतो नथी परंतु तेमा आयनो आवेला होई छे दहण तरीके मिठु सोडियम क्लोराइड मा तेना गटक कण तरीके एने प्लस अने चेल माइनेस आवेला चे तो मिठानी सोडियम क्लोराइड मा तेना गटक कण तरीके एने प्लस अने प्लस अने प्लस अने तेनी आवेला चे परिणाम सरूप मिठानी सोरजनामा एने सीयल नो स्वतंत्र अनू अस्चित्व धरावतो न थी बिजीरी दे कहिए तो एने सीयल मिठानी अंदर एकम तरीके एने सीयल होई छे इलेके स्वतंत्र अनू अथ्वा स्वतंत्र आये नो ध्यानमा न लेता आपड़े एने सीयल पदार्चिनी अंदर तेनो एकम एने सीयल होई छे तेम आपड़े कही शक्ये माटे आयनिय पदाच ना संदर्ब मा आणविया दर न केता सुत्र दर आपड़े तेने सर्ट आथी कही शक्ये तो मिठा माटे तेना एकम नू सुत्र थेऊ एने सीयल तो एना परती तेनू जे दर नकी करवामा आवे एने केवाय सुत्र दर तो एने सीयल माटे सुत्र दर बराब सोडियम नू परमाणिय दर वत्ता क्लोरिन नू परमाणिय दर आउ आपड़े लखी अने पच्छी बन्नेना परमानिय दल नो आ रिते आपड़े सर्वाडों करिये तो आपने NACL नुँ सुत्रदल 58.5 एम विद्वा उनिफाईड मास प्राप्त तोसे तो आरिते आनिय पदायत माटे आपड़े आनिविय दल न बोलता सुत्रदल बोलीशू अने यनु सुत्रदल आरिते नक्की करवामा आवेचे हवे मित्रों बीजिये कगत्यानी बापत आपड़े द्यानमा लेएचे परमानिय दार आनिविय दार शुत्रदार तो जुई गया पन हवे एक स्टेप आगा जहिने आपड़े विचारिये तो ध्रव्यानो जथो एसा एकम पद्यतिमा आपड़े दर्शाविये चे तो एकम चे मोल इले राशानिक प्रक्रियाओ दर्म्यान आपड़े कोई पण पदार्त नो जे निश्चित जथो लेएचे ए जथाने प्रक्रियानी गलत्री माटे कया एकम माले हो तो एकम चे मोल जें सामने व्यवार मा आपड़े एक डजन माटे एव कईये चे बारनं ते वस्तू एज रिते एक कोडी माटे ते पदार्त ने विश्चित नं एव आपड़े कईये चे एम द्रव्यनों एक मोल जथो जारे आपड़े बोलिये तो एक मोल जथो एटले द्रव्यना कणनी संख्या केटली तो वेग्दानी कोई नक्की करूँ छे ते मुझब कार्बन ना समस्तानिक C12 ना बार ग्राम वजन माँ कार्बन ना परमाणों नी जे संख्या जोवा मले त्याने ए संख्याने एक मोल द्रव्यना जथा तरीके लेवामा आवे छे अने आ संख्या छे 6.022 into 10 raise to 23 जेने एवो गेडरो अंग पाण कहे छे तो मित्रो अहीं जेम आपड़े एक डेजन माटे बार नंग एव कहिये छे एलके जो कोई पदार्थ ना बार नंग बेगा करवामा आवे तो ते पदार्थ नो जथो एक डेजन लिदोशे देम केवा एम कोई पण द्रव्या ना राशान की ते जोई ए तो ते द्रव्या ना चोपण 022 into 10 raise to 23 कर पचिये परमानू हो होई अनू होई अथवा आयन होई अथवा एकमो होई अथवा इलेक्ट्रोन होई प्रोट्रोन होई न्यूट्रोन होई एटले के करनी संख्या चोपण 022 into 10 raise to 23 लहिए एले ते द्रव्या नो एक मोल जत्थो लिदो छे तेम कई शकाई पन फरी पाचो प्रश्ण यह आवे के मोल जत्था नी अंदर करनी संख्या खूब मोटी छे कण ने आपड़े नरियांखे जोईश्चक्ता न थी जो आपड़े बार बजार मां एक डजन केडा लेवा जीए तो केड़ो जेछे एनी संख्या गणवी सर चे इले बार नंग केडा इले एक डजन केडा था है तो एक गणत्री करी अने एनो व्यवार करवो शक्य चे पन ध्रव्याना नानाम नानाकान अनू परमाणू ने तो आपड़े नरियांखे जोईश्चक्ता न थी अने आज ये बाबद नरिया के जोईशकाती न थी तो एक डणनी संख्या गणवी अशक्ये चे माटे वैग्दाने कोई मोल जथाने वजन साथे साक्रिने पन तेमनी वच्चे नो रिलेशन दर्शावे चे तो आ मुझब एक मोल द्रव्यनो जथो इटले तेनू केटलू द ये नकी करा माटे आपड़े फरी पाचा अहिए अगर कार्बन ना समस्तानिक नीज वाद करिये शे त्यारे कार्बन ना समस्तानिक C12 ना बार ग्राम जथा मार रहेला करनी संख्या चो पन जिरो बावे से नू टेन स्टू ट्वेंटी थ्री आवे से एवो आपड़े जोए गया आ एवो गेट रॉंग नू मुल्या करिते तारवा माव ये पन आपड़े जोए लेए तो कार्बन ना बार ग्राम वजन लिदू अने आ बार ग्राम वजन मा तेना करनी संख्या आपड़े सुद्धिये चेले के बार ग्राम प्रती मूल C12 रबर येने आपड़े कार्बन ना एक परमावन दर्स वड़े भगी नाखिये 1.992648 इंटू 10 देस्टू माइनस 23 ग्राम वड़े आपड़े भगी नाखिये तो कार्बन ना संसानिक C12 ना आ एक परमावन दर्स वजन चे येने कार्बन ना बार ग्राम प्रती मूल वड़े भगी नाखिये तो आपने आटला परमाणू प्रती मूल इड़े के 6.022 इंटू 10 देस्टू 23 परमाणू प्रती मूल प्राप्त था है तो आना प्रती आपड़े बेवस्तू द्यान माली थी के एक मूल द्रव्या ना जत्ता मा तेना काणनी संक्या चोपॉइंट जिरो बाइस दू 10 देस्टू 23 एले के हो गेट रॉँग जितली होए बिजिरी दे कही है तो कार्बनना समसानिक सी ट्वेल नो एक मोल जत्थो एटले तेना पर्माणिय दर जिटलू ग्राम मा वजन तो आना पड़ती आपड़े हम कई सक्के जे के कोईपण तत्वाना पर्माणिय दर डागत दरेगे आक्सीजन नो पर्माणिय दर हुँ शोर एमू चे तेम कगो तो अनुरस तो तो अनुरस ए होत से के ओक्सीजन नो एक मोल जत्थो ऑक्सीजन तत्वाना पर्माणों नो एक मोल जत्थो लेवाम हावे तो आएक मोल जत्ता नूँ वजन सोड ग्राम थाए छे एले के अक्सिजन नूँ परमानेदर सोड ग्राम प्रती मोल छे तेम कही शकाए एनी जगे जो हूँ ओक्सिजन आणो नूँ आणवियादर बोलू छू तो ओक्सिजन नूँ आणवियादर दसे 32 AMU अत्वा युनिफाइड मास इतले के 32 ग्राम प्रती मोल इतले के एक मोल ओक्सिजन वाई ओनो जत्तो इतले के 32 ग्राम ओक्सिजन आणु ओ अत्वा तो ओक्सिजन आणु नू 32 ग्राम वजन लेए तो तेना एक मोल जत्ता बराबर था है इतले के कोई पन तत्वा ना परमाणियादर अत्वा कोई संयोजन ना आणुवियादर जेतलू वजन ग्राम मा लेवामा आवे तो ते द्रव्यानो एक मोल जत्तो लिदो छे तेम कई शकाई इतले के परमाणियादर अने आणुवियादर माटे अन्य एकम ग्राम प्रती मोल छे तेम पनापडे कई शक्ये छे तो परमाणियादर अने आणुवियादर वास्तव मा मोलर दर तरीके जोड़काई छे कारण ओक्सिजननुपरमाणियादर शोड़ ग्राम प्रती मोल छे एले के एक मोल ओक्सिजन तत्तो अना परमाणुवियादर शोड़ ग्राम छे तेम क्यवाई एले कोईपण द्रव्याना एक मोल जथानू ग्राम मा वजन ए तेना मोलर दर बराबर होई छे तो आ रिते आपणे परमाणियादर आणुवियादर तेमज सुत्रदर ने मोलर दर तरीके पां ओड़कावी शक्ये छे अने कोईपण तत्वना परमाणू के कोईपण स्योजन ना आणूना आणुवियादर ने जारे आपणे ग्राम मा लखी जे तेने ग्राम परमाणियादर अथा ग्राम आणुवियादर पां कहे छे तमित्रो अहीं आपडे पर्माणियदर, मोलरदर, सुत्रदर अने मोल आ एक बिजासा दे के विरिते संक्रा आला छे एनी आपडे एक अगरत्यनी बाबत करी ध्यान माली दी हवे पछी आपडे आ त्रोने त्रोन बाबत ने एक बिजासा थे आगर गरत्यनी अंदर साक्री ने किटलेक बाबतों आपडे सर्था थी नक्की करी सुम। जेम के जो यहां करनू एक उद्रान तरीके प्रस्ण लओ तो आप प्रस्ण मुझे अब एव क्यावाएं के ह्टू ओ ना एक मोल जथा मां हाइड्रोजन ना मोल 2 छे अने ओक्सिजन ना मोल और एलेके ओक्सिजन तत्वना मोल एक छे तेम क्यवाएं बिजी रिदे के हैं तो एक मोल एच्टो नो ग्राम मा वजन तेना आणिवेदर जेटलो एलेके अडार ग्राम छे हाइड्रोजन ना बे मोल हाइड्रोजन नो एक मोल नू ग्राम मा वजन तेना परमाणिवेदर जेटलो पाटे बे मोल नू वजन बे गोणिया एक एलेके टू ग्राम तेसे तो ओक्षिजन तत्वना परमाणिवेद ना मोल एक मोल नू ग्राम मा वजन तेना परमाणिवेदर जेटलो था है ये लेके ओक्सिजन नू परमाणियदार परती ओक्सिजन ना एक मोल नू ग्राम मा वजन 16 ग्राम तसे माटे आपने येम कई सक्किये चे के पाणी ना एक मोल ये लेके अधार ग्राम जत्तामा बे ग्राम हाइडोजन अने सोड ग्राम ओक्सिजन छे तेम कही शकाई बिजीरी ते कही है तो पाणी ना एक मोल जत्तामा पाणी ना आणवोनी संक्या छो पॉइंट जीरो बाविस इन्टु टेन डेस टू ट्वेंटी थरी चे तो हाइडोजन ना परमावनी संक्या के लिए तो हाइडोजन ना मूल बे गुण या छो पॉइंट जीरो बाविस इन्टु टेन डेस टू ट्वेंटी थरी चे तेम के वाइडोजन ना परमावनी संक्या के लिए तो अक्सिजन ना परमावनी संक्या आपड़े गणवी हो तो 1 into 6.0 double 2 into 10 raise to 23 लेके ओक्सिजन तत्वना पर्मावना मोल एक गोणिया एवोगेट्रॉंग लेके कोई पन द्रव्यना मोल जत्ताने एवोगेट्रॉंग वड़े गोणि नाख्वामा आवे तो आपने ते द्रव्यनी अंदर एला तेना कणनी संख्या प्राप्त तसे तो अहीं आरिते आपने सुत्र लखी जगे के कोई पन द्रव्यना मोल बराबर ते द्रव्यनू ग्राम्मा वजन भाग्या अपने ते तत्वानो परमाणविया दाड संयजन होय तो तेनो आणविया दाड अथ्वा तेना सुत्र दाड लखी शक्ये जो द्रव्यनू ग्राम्मा वजन खबर होय औने ते द्रव्यनू नानाम नानो का परमाणू होय अथ्वा आणू होय तो तेना परमाणिया दाड के आणिया दाड वड़े ने भागी नाखवा मा आवे तो आपने ते द्रव्यना मोल प्राप्त दसे बिजिरी दे कहिए तो जो द्रव्य ना मोलने तेना परमाणिय अदल अथ्वा आणविय अदल साथे गोणी नाखवाम आवे तो ते द्रव्य नू ग्राम मा वजन आपने प्राप्त दसे अन्येक सुत्रनी अंदर जो आपडे द्रव्य ना मोल सोध्वा होये तो ते द्रव्य ना मोल माटे संख्यानो सबंत पन आपने लई अने मोल सोजी सके ये लेके जेते द्रव्य ना कणनी संख्याने द्रव्य मा आवेला कणनी संख्याने एवो गेट रोंग ये लेके 6.022 इन्टू 10 रेस्टू 23 वडे भागी नाख्वाम आवे तो आपने तेनो मोल जत्तो प्राप्त दसे बिजीर दे कहिए तो आपेला द्रव्य मा तेना कणनी संख्या सुध्वी होए तो तेना मोल खबर होए अने एवो गेट रोंग साधे गुणी अने द्रव्य ना कणनी संख्या आपने सर्थ आथी नक्की करी शक्किये छे तो मित्रो आ रिते आपने अलग अलग प्रकार ना कैलकुलेशन आना अपर्थी करी शक्किये छे हवे आपने आगल बिजेक अगत्यानों पॉइंट जोईए छे अने ते छे सेह जन्मा रहेला तत्वनू टकावार प्रमाण एलेके बंदारणिय अथ्वा संगटनिय टकावारे मित्रो अहीं अगल एक बाबत आपने खास ज्यानमा अगव लई चुक्या छे कि कोईपण सेह जन्य अंदर तेना तत्वनू प्रमाण निश्ची तोई छे एलेके तेनी संगरचना निश्ची तोई छे ग्लुकोस C6-812-O6 संगरचना अपने निश्ची तोई चे तो आज ए संगरचना दर्शावी ए संगरचना ने अनुरूप तेमा रहेला तत्वनू टकावार प्रमाण दढ़ने आधारे केटलू छे एने केवाई छे संगरचनी अत्वा बंदानी या टकावारी तो आ माटे आपड़े एक उदान लेए छे ग्लुकोस नू ग्लुकोस ना एक मोल जथानू दर्ट तेना आणवियदर बराबर दसे तो आणवियदर चे एक सो ने एंसी ग्राम प्रती मोल एले एक मोल ग्लुकोस नू वजण एक सो एंसी ग्राम थेओ अबे आए एक सो एंसी ग्राम ग्लुकोस मा कोई एहो प्रश्ण पुछे के कार्बन ना मोल के ला तो कार्बन ना मोल चो हाइडोजन ना मोल तो हाइडोजन ना मोल चे बार अने ऑक्सिजन ना मोल पुछे तो आपड़े कैसो चो माटे कार्बन नुँ वजन तो मोल छो गोणिया पर्माणिया दल हाइडोजन नुँ वजन ओक्सिजन नुँ वजन पुछे तो आपड़े तरत बार गोणिया पर्माणिया दल हाइडोजन नुँ ओक्सिजन नुँ सोड गोणिया छो तो आरिते बहुत तेर बार अने चन्नु खुल सरवाव करेशू एले एक्सो ने एंसी ग्राम प्राप्त तोसे एले के ग्लुकोज ना आणविय दड बराबर प्राप्त तो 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 अहीं अगर क्लुकोज ना एक्सो एंसी ग्राम दड मां कार्बन नू दड ने आदारे प्रमाण जुए तो एछे बहुत तेर ग्राम तो अहीं यहां वजन्न केता दड़त द्यान मा लिये जे तो कार्बन नू दड़ती टकावा प्रमाण केटलू ए नके करूँ है तो आपड़े तरत कही सक्के तो कार्बन नू दड़ती टकावा प्रमाण आपड़े आरे ते बहुत एछे के सो गोणया बहुतते बाग्या एक्सो एंसी तो आने आपड़े आरे ते साधरूप आपड़े तो तो हिया अगर आपने मर से 40 टका तो हिया अगर कार्बन नूँ दर थी टकावार प्रमाण आपने 40 टका प्राप्त थे उन। आरी ते आपने कोईपन सेयोजन गमेते जत्थामा लईए तो तेहमा रहला तत्वनू दर थी टकावार प्रमाण निश्चित्र जोईचे एमा कोई फेरफार थे तो नथी अने आरी जे आपने सामने सुत्र आना पड़ती लई शक्ये के जे ते तत्वनू कोईपन तत्वनू पसेंटेज दर थी प्रमाण जो सुधू होए तो एना माटे आपने 100 गोणया ते तत्वनू ते संयोजन मा दर बाग्या आन्विया दर अथ्वा ते संयोजनू मोलर दर लई अने आपने चिते तत्वनू दर थी टकावार प्रमाण सरताती सुधी शक्ये चिनू झाला माेन किते प्रमाण सरताती सुधूब।